तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का अच्छे एवं संपूर्ण शिक्षा देने के एकमात्र स्थान Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है, हम लोग बात कर रहे हैं अपने एग्जाम सीरीज मिशन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के बारे में। और लास्ट क्लास में बच्चों हमने अपना अध्याय जो पंद्रह यूनिट सात इसको कंप्लीट कर लिए थे। आज की इस क्लास में बच्चों मैं आपको अध्याय जो सोलह है और इकाई जो आठ है इसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो बिल्कुल बच्चों आ जाइए, मेरे साथ जुड़ जाइए और आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए, तो हमारा जो मिशन चल रहा था उसका नाम क्या है, छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा मिशन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, जहां पर मैं टाकेश्वर साहू आप सभी बच्चों को कक्षा दसवीं विषय गणित को पढ़ाता हूं। और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है अध्याय सोलह, और अध्याय सोलह के अंतर्गत हम आज पढ़ने वाले आंकड़ों का विश्लेषण, और ये होने वाला है भाग एक। देखिए बच्चों, मैंने आपको स्ट्रेटेजी वाला क्लास और ब्लूप्रिंट वाला क्लास दोनों क्लास में आपको बता कर रखा है कि इस अध्याय से हमेशा आपको कितने नंबर के लिए छह नंबर के क्वेश्चन किया जाता है। और ये जो अध्याय है वो आपका अध्याय जो सोलह है वो आपके यूनिट नंबर आठ के अंतर्गत आता है। यूनिट नंबर आठ आपका कौन सा, सांख्यिकी। सांख्यिकी में केवल आपको एक ही अध्याय पढ़ने के लिए मिलने वाला है और अध्याय है सोलह जो कि है आंकड़ों का विश्लेषण। और आज की इस क्लास में यानी कि पार्ट वन में मैं आपको दो नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में पढ़ाने वाला हूं। बिल्कुल देखिए बच्चों, यहां से छह नंबर के क्वेश्चन करते हैं तो एक जो प्रश्न रहेगा ना वो आपका दो नंबर का रहेगा और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका बड़ा क्वेश्चन रहेगा, चार नंबर के लिए पूछा जाएगा। ये एक इकलौता अध्याय ऐसा है जहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछा जाता है। आपके एक से लेकर पंद्रह अध्याय तक हर अध्याय से एक क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव के रूप में देखने की मिलता है, लेकिन इस अध्याय से कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको नहीं पूछा जाएगा। दो क्वेश्चन रहेंगे, एक जो क्वेश्चन रहेगा वो दो नंबर के लिए रहेगा और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका चार नंबर के लिए रहेगा। तो आज की इस क्लास में मैं आपको दो नंबर वाले प्रश्नों के बारे में बताने वाला हूं। जितने भी टाइप्स आप क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने भी क्वेश्चन अभी तक आपके पीवाईक्यू में पूछे गए हैं, उन सारी चीजों को अच्छे से आज क्लियर करने वाले हैं। इसके बाद इसके तीन और पार्ट आएंगे, ठीक है। कैसे कैसे आएंगे देखो, इसके सेकंड पार्ट में मैं आपको समांतर माध्य निकालना सिखाऊंगा। टेबल के फॉर्म में अगर हमें कोई क्वेश्चन दिया जाता है और उसका समांतर माध्य निकालना होता है तो उसको हम कैसे ज्ञात करेंगे, इसके बारे में सीखेंगे। फिर इसके थर्ड क्लास में मैं आपको माध्यिका निकालना सिखाऊंगा अगर टेबल के फॉर्म में देंगे तो। फिर लास्ट क्लास में हम बहुलक निकालना सीखने वाले हैं जो कि जो कि चार नंबर के लिए वहां से बिल्कुल आपके एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन करने वाले हैं। तो इस तरह से इस अध्याय के टोटल आपको चार पार्ट में मैं कराने वाला हूं। आज की इस क्लास में हम दो नंबर के क्वेश्चन के बारे में बात करने वाला है। और दो नंबर वाला जो क्वेश्चन होता है ना वो बहुत इजी होता है, बहुत छोटा सा क्वेश्चन जो कि तीन और चार लाइन में बिल्कुल आप उसको बना सकते हो, पूरा दो में दो नंबर लेने वाले हो। चलो तो डायरेक्टली हम अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे और ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर पहला आपके स्क्रीन पर आ चुका है। चलो देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ten star, ten star लगा कर रखना। बिल्कुल आपके पास पेन और कॉपी, पेन और कॉपी होनी चाहिए मानकर मैं चलने वाला हूं। बिल्कुल जो मैं लिखवाने वाला हूं, जो मैं पढ़ाने वाला हूं, एक एक चीज को, पॉइंट को नोट डाउन करते हुए चलना। चलो सर एक बार क्वेश्चन को पढ़ लें, क्या क्या दिया और हमें क्या निकालना, बिल्कुल पढ़ लो, आ जाओ। देखो चलो देखो, प्रथम दस प्राकृत संख्याओं का औसत ज्ञात करना है। प्रथम दस प्राकृत संख्याओं का औसत हमें ज्ञात करना है। तो देखिए बच्चों, इस क्वेश्चन को बनाने के लिए पहली बात तो आपको प्राकृत संख्या का क्या बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होना चाहिए कि सर प्राकृत संख्या क्या होती है। तो गिनने के लिए हम जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं उन संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं। सर प्राकृत संख्या कहां से स्टार्ट होती है? तो बच्चों प्राकृत जो संख्या होती है ना वो एक से स्टार्ट होती है। हमें पूछ लिया गया कि प्रथम दस, प्रथम दस, तो प्रथम दस बोला गया यानी कि एक से लेकर दस तक के प्राकृत संख्याओं का हमें क्या ज्ञात करना है, औसत ज्ञात करना है। अब सर इस क्वेश्चन को हम बनाएंगे कैसे कि हमें दो में दो नंबर मिले। चलो अब इसका फॉर्मेट मैं आपको सिखाता हूं। बिल्कुल देखो, सबसे पहले यहां पर साइड में लिखो हल, देखो हल लिखा है। अब देखो यहां पर सर हमें निकालना है कि प्रथम दस प्राकृत संख्याओं का औसत निकालना, ठीक है। तो हम यहां पर लिखेंगे प्रथम दस प्राकृत संख्या है, ठीक है। चलो प्रथम दस प्राकृत संख्या है। अब जरूरी नहीं है कि आपको दस तक ही पूछे, कभी कभी सात तक पूछ लेता है, कभी कभी आठ तक, कभी कभी प्रथम नौ प्राकृत संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो जितना पूछे उतने तक आपका जवाब देना। तो हमसे यहां पर पूछा गया था सर कि प्रथम दस प्राकृत संख्याओं का औसत निकालना है। तो यहां पर मैंने लिखा कि प्रथम दस प्राकृत संख्या है कौन कौन सी, देखो तो प्राकृत जो संख्या होती है बच्चों वो आपको अच्छे से पता है कि सर ये एक से स्टार्ट होती है। तो एक के बाद क्या आएगा, दो आएगा, बिल्कुल दो आ चुका, फिर आएगा तीन, फिर आएगा सर चार, चार के बाद आया पांच, पांच के बाद सर छह आया छह, फिर छह के बाद आया सर सात, सात के बाद आया आठ, फिर नौ आया, फिर हमें निकालना है दस। इन संख्याओं का हमें औसत निकालना। छोटी क्लास का, छठवीं क्लास का सवाल है, छठवीं क्लास, बिल्कुल आ जाओ भाई, ढंग का क्वेश्चन करो, छठवीं क्लास का क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है। देखो देखो हमें निकालना है औसत, क्या निकालना है औसत। तो यहां पर मैं एक फॉर्मूला लिखने जा रहा हूं जो कि आप बहुत छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि सर औसत बराबर, औसत को हम english में बोलते हैं एवरेज, ठीक है। तो औसत ए बराबर, देखो अब सर औसत कैसे निकालते हैं, तो यहां पर हमें विभिन्न क्या दिए गए, डेटा दिए गए हैं, हमें आंकड़े प्राप्त हो चुके हैं। तो औसत निकालने का जो फॉर्मूला बनता है वो होता है बच्चों आंकड़ों का आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। बिल्कुल यह फॉर्मूला आपको अच्छे से याद रख लेना है कि सर औसत निकालना है तो हम क्या करेंगे, आंकड़ों का योग करेंगे और उसको भाग दे देंगे आंकड़ों की संख्या के साथ। इसी प्रकार से बच्चों मैं आपको समांतर माध्य भी निकालना सिखाऊंगा, बस नाम में फर्क है कि समांतर माध्य और औसत दोनों एक ही चीज है, दोनों को निकालने का तरीका एक ही होता है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना है। अगर समांतर माध्य पूछे या फिर पूछे आप लोगों से औसत, दोनों को एक ही तरीके से हम निकालते हैं, ठीक है, दोनों है एक ही चीज, ठीक है। तो औसत बराबर, देखो आंकड़ों का योग बोला गया ना, तो एक से लेकर दस तक हमें आंकड़े प्राप्त हुए, सबको जोड़ेंगे तो यहां पर लिखा जाएगा एक धन दो धन तीन धन चार धन पांच धन छह धन सात धन आठ धन सर ये हो चुका नौ, सर ये हो चुका दस, अंतिम में दस आ चुका। ठीक है, अब इसको हमें भाग देना है, यानी कि आंकड़ों की संख्या को हमें लिखना है। सर यहां पर आंकड़ों की संख्या कितनी होने वाली, देखो आ जाओ, तो हमें पता है कि प्रथम दस बोला गया तो एक से लेकर दस कितने संकड़े कितने आंकड़े हो गए सर, यहां पर दस होंगे, तो दस को उसको भाग दे दो। देखो एक से लेकर अगर आप दस तक की संख्याओं को जोड़ेंगे तो आपको मिलने वाला है पचपन। कितना मिलेगा? पचपन मिलेगा, और उसको आप दोगे दस से भाग तो औसत औसत बराबर आपको मिल जाएगा, औसत एवरेज बराबर एवरेज ए बराबर आपको क्या मिलेगा। देखो मैं इतनी उम्मीद आप लोगों से करके चलूंगा कि बिल्कुल आपको भाग आता होगा। पचपन को दस से भाग दो तो सर हमें यहां पर मिलेगा पांच दशमलव पांच। क्या मिला? पांच दशमलव पांच मिला। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर जो आपको दो में से दो अंक दिलाने वाली है। पूछा गया था दो हज़ार बाईस, सॉरी बीस है क्या, हाँ दो हज़ार बीस सेट ए में पूछा गया था। इसी प्रकार का क्वेश्चन सेट बी में और सेट सी में भी पूछा गया था। इतना इजी क्वेश्चन कक्षा छठवीं का सवाल कक्षा दसवीं में पूछ लिया गया। बताओ बोनस नंबर, बोनस नंबर मैं जब भी अपने बच्चों को पढ़ाता हूं तो इस अध्याय को बोनस नंबर कहता हूं। बिल्कुल कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं रखा इसमें, इतना इजी क्वेश्चन। चलो जैसे कि मैंने अब भी आपको बताया था कि जरूरी नहीं है कि दस तक ही पूछे आप लोगों से, बीस तक पूछ लिया जाएगा, कभी कभी नौ का पूछ लिया जाएगा, कभी कभी बोल देगा कि सर एक से लेकर तीस तक के संख्याओं का औसत क्या होगा। बिल्कुल इस प्रकार से आप औसत ज्ञात कर सकते हो। चलो कुछ और क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके आ चुका है जो कि पूछा गया है दो हज़ार बीस सेट बी में। चलो सेट बी में ये क्वेश्चन जो है पूछा गया, तो सर हम एक बार क्वेश्चन को पढ़ लें, क्या क्या दिया क्या नहीं करना, बिल्कुल पढ़ लो। अब यहां पर बोल दिए गए कि प्रथम दस सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। देखो इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा उलट सकता है, पूछ लेगा कि प्रथम दस विषम संख्याओं का औसत ज्ञात करो। तो एक क्वेश्चन नहीं करना है, हम सारे टाइप के क्वेश्चन को नहीं करेंगे, हम क्वेश्चन को करने का तरीका सीखेंगे, कॉन्सेप्ट पर बात करने वाले हैं। क्वेश्चन को बिल्कुल नहीं रटना है कि सर कैसे ज्ञात करते हैं, हम तरीका सीखेंगे। ठीक है, देखो मैंने बता दिया कि इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन का दम होने वाला है। अभी आप लोगों के लिए पूछ लिया कि प्रथम दस सम संख्याओं का औसत क्या होगा। अगला क्वेश्चन क्या बन सकता है कि प्रथम दस विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, प्रथम बीस विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। तो एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन बनाया जा सकता है। बिल्कुल देखो चलो तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी जैसे सॉल्व किए थे उसी प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। बस कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए सर कि जो सम संख्याएं कौन कौन सी होती है। तो प्रथम दस संख्याओं का औसत निकालना है। तो बच्चों सम संख्या किसे कहते हैं? जो दो से पूर्णतः विभाजित हो। और प्रथम दस सम संख्या यानी कि हम दो से स्टार्ट करेंगे, दो के बाद हम लेंगे चार को, तीन को क्यों नहीं? क्योंकि तीन सम संख्या नहीं है, विषम संख्या है। तो दो के बाद चार, चार के बाद छह, इस प्रकार से हम दस को लेने वाले, दस सम संख्याओं को लेने वाला। बिल्कुल आ जाओ। तो सर हम यहां पर लिखेंगे कैसे? तो यहां पर हम लिखेंगे प्रथम प्रथम दस सम संख्याएं हैं, सम संख्याएं हैं। बिल्कुल हमने यहां पर सिर्फ इसको अच्छे से जमा कर लिख दिया। तो कौन कौन सी है देखो, प्रथम दस सम संख्या बोला गया ना, तो सर ये स्टार्ट जो होते हैं ना वो दो से होते हैं। कहां से? दो से। दो के बाद आएगा चार, चार के बाद छह, फिर आठ, फिर आ चुका दस, फिर आ चुका बारह, फिर आएगा आपका चौदह, फिर आया सोलह, फिर आया अठारह, फिर अंतिम में आपका आ जाएगा बीस। अगर पूछ लेता कि बीस तक निकालो तो आपको इसको चालीस तक के लिखना पड़ता। इस तरह से आप इसको फैला देते हैं, एक्सपेंड कर देते हैं। चलो तो हमें अब इतने सारे डेटा प्राप्त हो चुके हैं, आंकड़े मिल चुके हैं, इसका हमें निकालना है औसत। बच्चों वाला खेल, कक्षा छठवीं का फॉर्मूला लगाओ, औसत एवरेज ए बराबर औसत बराबर, देखो औसत बराबर क्या होता है, मैं अब भी आपको फॉर्मूला बताया था सर, ये होता है ना आंकड़ों का योग, आंकड़ों का योग बटा सर हम करते हैं आंकड़ों की संख्या। क्या करते हैं? आंकड़ों की संख्या, बिल्कुल ये करते हैं। ये हो चुका सर आंकड़ों की संख्या। चलो यहां तक की कहानी सर हमें अच्छे से समझ में आ चुकी है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, इसको भी कर लेते हैं। तो औसत एवरेज ए बराबर देखो आंकड़ों का योग, तो दो से लेकर बीस तक जो हमें संख्या मिली है सबको जोड़ने वाले हैं, तो इसको अरेंज करके लिखते हैं। तो दो धन चार धन छह धन, ये सर हुआ आठ धन दस धन बारह हुआ, फिर यहाँ पर आ चुका धन का चौदह, फिर यहाँ पर आएगा धन का सोलह, फिर आ चुका धन अट्ठारह, फिर सर मिलेगा बीस। इसको हमें भाग देना है। सर किससे भाग देंगे? तो बच्चों हमें भाग देना आंकड़ों की संख्या। तो यहाँ पर कितने आंकड़े आने वाले हैं? बीस आंकड़े, सॉरी बीस क्यों, दस आएगा ना, क्योंकि दस तक का निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हो चुका दस, दस यहां पर आंकड़े थे, तो इन सबको जोड़ना है और उसको दस से देना है भाग। तो एवरेज बराबर देखो औसत बराबर दो से लेकर बीस तक के अगर आप सम संख्याओं को जोड़ेंगे तो आपको मिलने वाला है एक सौ दस। बिल्कुल आप जोड़कर देख सकते हो, बिल्कुल बच्चों आप जोड़कर देख सकते हो। यहां पर मैं जोड़ूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, आप जोड़कर देख सकते हो कितना आएगा, एक सौ दस आएगा। इसको हम भाग देने वाले हैं दस से, जीरो से सर जीरो निपटा दे क्या, बिल्कुल निपटा दो। तो औसत बराबर सर औसत बराबर हमें ना ग्यारह मिला हुआ है, औसत बराबर क्या मिला हुआ है, बिल्कुल ग्यारह मिला हुआ है। और ये हमारा होने वाला फाइनल आंसर जो आपको दो में से दो अंक दिलाने वाले। इतना इजी क्वेश्चन आपके एग्जामिनर आपसे करने वाले, औसत निकालना। बिल्कुल सर हमने औसत निकालना अच्छे से सीख लिया, ठीक है। अब कुछ भी आपको क्वेश्चन किया जाएगा औसत निकालने से संबंधित, चाहे तो आपको आंकड़े दे दिए जाएंगे, आंकड़े नहीं देंगे तो आपको एक कथन के रूप में सवाल दिया जाएगा, आंकड़े आपको खुद से बनाना है और उसका निकाल देना औसत, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, और ये आपका आ चुका अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। चलो सर यहां पर ना हमें क्या पूछा गया कि निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। बहुलक यानी कि जो बहुत बार आता है, बहुलक बहुत, यहां पर देखो ना बहुलक यानी कि बहुत बार आने वाला, यानी कि वह आंकड़ा जो सर्वाधिक बार आया है वही हमारा उत्तर हो जाता है। बिल्कुल अब ये एक लाइन का आंसर है, एक लाइन का, एक लाइन का। देखो चूंकि देखो एक लाइन का आंसर होने वाला है। मैंने क्या कहा कि बहुलक का मतलब होता है कि वह डेटा, वह आंकड़ा जो सर्वाधिक बार आया है। यहां पर आप देख लो, पहले तो यहां पर आप जमा कर लिख सकते हो कि चूंकि ये दो नंबर के लिए पूछा जा सकता है, तो हम यहां पर लिख लेंगे दिए हैं, दिए गए आंकड़े हैं, ठीक है, ऐसा करके लिख लो, दिया गया आंकड़ा है, बिल्कुल जमा के लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। आंकड़ा है, दिया गया आंकड़ा, क्या क्या दिया गया है सर? हमें दिया गया है कि दूसरे कलर से लिखता हूं, आ जाओ देख लो सर, जो आंकड़ा दिया गया है वो ना पच्चीस है, पच्चीस के बाद नौ है, फिर क्या है उनहत्तर है, फिर सर चौंतीस दिया गया था, फिर सत्तर दिया गया है, फिर क्या दिया गया है छत्तीस है, फिर नब्बे भी है, नब्बे का क्या है सत्तर भी है, फिर छप्पन है और क्या है सत्तर है, और लास्ट में एक और आंकड़ा है इकहत्तर है। अब यहां पर अपनी नजरों को दौड़ा और देखो कि कौन सी संख्या सर्वाधिक बार आया है, कौन सी संख्या सर्वाधिक बार आया है। तो बच्चों अच्छे से इसको ऑब्जर्व करोगे ना, अवलोकन करोगे तो आपको दिखेगा कि सत्तर जो है वो सर्वाधिक बार यानी कि तीन बार आया है। तो हमारा जो बहुलक होने वाला है वो सत्तर होने वाला है। बिल्कुल दो मिनट, दो मिनट भी नहीं लगेगा, एक मिनट में आपका आंसर आने वाला है। आपको देखना सभी डेटा को और यहां पर ऑब्जर्व करना कि कौन सा जो आंकड़ा, कौन सी संख्या है वो सर्वाधिक बार आया है, वही हमारा बहुलक हो जाएगा। चलो अब इसको एक लाइन में अरेंज करके लिखेंगे। देखो कैसे, चूंकि दो नंबर के दे ना, अगर एक नंबर के देता तो डायरेक्टली यहीं से इसको उखाड़ फेंकते हैं, लेकिन यहां पर दो नंबर के लिए तो स्टेप हमें फॉलो करने पड़ेंगे। तो यहां पर लिखेंगे हम चूंकि चूंकि दिए गए आंकड़े में, चूंकि दिए गए आंकड़े में या आंकड़ों में, आंकड़ों में सत्तर सर्वाधिक बार, सत्तर सर्वाधिक, देख ले सर्वाधिक यानी कि कितने बार आया, तीन बार, तो ब्रैकेट में लिख दो कि तीन बार, तीन बार सर्वाधिक बार आया है, आया है, आया है। इसलिए इसलिए बहुलक, बहुलक क्या होगा आपका, हो जाएगा सर सत्तर। क्या हो चुका, सत्तर है। ये हो चुका सर हमारा फाइनल आंसर जो आपको दो में से दो अंक दिलाने वाली है। एक मिनट लगेगा, एक मिनट, एक मिनट में आप आपका दो में से दो अंक मिलने वाला। इस तरह से आपका एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन करता है, इतना इजी क्वेश्चन, बच्चों वाला खेल है, बच्चों वाला खेल। आ जाओ, चलिए अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और ये आ चुका आपका अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देख लो। पूछा गया था छत्तीसगढ़ दो हज़ार अठारह सेट बी में दो नंबर के लिए इस क्वेश्चन को पूछा गया था। बोल दिया गया कि सर समांतर माध्य निकालना है। और अब भी मैंने आपको एक बात बोली थी क्या, कि औसत पूछे या फिर समांतर माध्य पूछे, दोनों को निकालने का मेथड बिल्कुल एक ही होता है। बिल्कुल आ जाओ, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सबसे पहले यहां पर लिखो हल, देखो हल लिखो सर, देखो अब क्या करेंगे, हमें यहां पर आंकड़े दिए गए उसका समांतर माध्य निकालना है। कैसे करेंगे, तो इसको मैं लिखूंगा दिए गए आंकड़े हैं, दिए गए आंकड़े हैं, ठीक है। औसत पूछे या फिर समांतर माध्य पूछे, दोनों को एक ही तरीके से निकालेंगे। दिए गए आंकड़े हैं तो क्या क्या आंकड़े हमें दिए गए, इसको चलो मैंने मान लिया एक सब बराबर, ठीक है। क्या क्या आंकड़े दिया गया, तो पांच दिया गया, फिर सात है, फिर नौ भी है, फिर ग्यारह भी है, फिर तेरह, तेरह के बाद क्या पंद्रह है, ठीक है। पांच हो गया, सात हो गया, नौ हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, आपका पंद्रह हो गया, पंद्रह के बाद सर यहाँ पर आ चुका सत्रह, फिर यहाँ पर उन्नीस दिया गया। हमें ना सर यहाँ पर समांतर माध्य निकालना है, क्या निकालना है, समांतर माध्य। बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगी, आ जाओ। अतः समांतर माध्य, अतः समांतर माध्य। अब देखो समांतर माध्य को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो एक सौ बार लगा देना, क्या लगा देना है, एक सौ बार बराबर। देखो यहां पर हमें पता है कि सर औसत निकालते थे तो आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या करते हैं, तो यहां पर भी हम सेम करने वाले हैं, लेकिन हम आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या न लिखकर डायरेक्टली हम यहां पर लिख सकते हैं सिग्मा एक्स। इस सिग्मा का मतलब होता है कि सभी आंकड़ों का हमें करना योग, समेशन भी इसको बोला जाता है। अब यहां पर हम लिख सकते हैं नंबर ऑफ डेटा, यानी कि हम लिख सकते हैं आंकड़ों की संख्या। क्या लिख दिए यहां पर सर, हमने लिख दिया एन। एन क्या है, आंकड़ों की संख्या। बिल्कुल देखो यहां पर आप लिख सकते थे, यहां यहां करके आप लिख सकते थे बिल्कुल, यहां एन बराबर, एन बराबर क्या था, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, क्या था बच्चों, आठ था, आठ ही डेटा था ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, बिल्कुल आठ हो गए, ठीक है। चलो अब हमें निकालना है समांतर माध्य, तो एक सौ बार बराबर, देखो सभी डेटा को हमें जोड़ने वाला है, सभी डेटा को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पांच धन का सात, फिर क्या था नौ, फिर था सर ग्यारह, फिर था क्या ग्यारह के बाद तेरह था, तेरह के बाद सर यहाँ पर पंद्रह था, पंद्रह के बाद सत्रह था और सत्रह के बाद सर ये उन्नीस था। कितने डेटा थे बच्चों, तो यहाँ पर सर ना आठ डेटा है, कुल आठ है, कुल आठ आंकड़े। चलो तो एक सौ बारह बराबर समांतर माध्य एक सौ बारह बराबर। देखो तो सर हम सभी को जोड़ने वाले, अब जोड़ेंगे, देखो अब आते हैं जोड़ते हैं। देखो चलो एक बार मैं आपको जोड़कर बता देता हूँ यहाँ पर। तो सर यहाँ पर अगर मैं पांच और सात को जोड़ा तो बारह मिलेगा, बारह और नौ, ठीक है। इसको एक बार हम यहाँ पर लिखेंगे, बारह को जोड़ेंगे, नौ को जोड़ेंगे। चलो एक बार मैं आपको एक बार अच्छे से जोड़कर बता भी देता हूँ, ठीक है, हड़बड़ी बिल्कुल नहीं करेंगे ना। तेरह, फिर ये हो जाएगा पंद्रह, फिर हो जाएगा सत्रह, फिर ये हो चुका उन्नीस, सबको सबको जोड़ दो। तो यहाँ पर सर ना नौ और एक ये हो चुका दस, दस और दो बारह, बारह और तीन, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और पाँच ये हो चुका बीस, बीस और सात सर ये हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस और यहाँ पर देखो नौ है यानी कि सर ये हो जाएगा छत्तीस, ठीक है। छत्तीस का छह आया और यहाँ पर आ चुका तीन, तीन और एक चार, चार पाँच छः सात आठ और ये नौ आ चुका नौ, क्या आया नौ आया, ठीक है। तो ये हो जाएगा छियानवे बटा आठ, तो बारह अट्ठे छियानवे, बारह बार में निपट गया। अतः समांतर माध्य, समांतर माध्य एक्स बार बराबर हमें क्या मिल गया बच्चों, बारह मिल चुका। ये हमारा फाइनल आंसर होने वाला है। बिल्कुल ये हो चुका हमारा फाइनल आंसर। इतना इजी क्वेश्चन आपके एग्जामिनर आपसे करने वाला है, जो कि आपका बोनस नंबर होने वाला है। बिल्कुल बोनस नंबर, बोनस नंबर मान के चलो इसको, बोनस दो नंबर आपका बोनस नंबर मिलने वाला है। तो औसत पूछे या फिर समांतर माध्य पूछे, दोनों का निकालने का फॉर्मेट सर एक ही होता है। बिल्कुल चलो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जो कि पूछा गया था दो हज़ार बीस सेट बी में पूछा गया था। निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात करना। क्या ज्ञात करना है? माध्यिका निकालना है सर। बिल्कुल माध्यिका निकाल देंगे, आ जाओ देखो। तो सर माध्यिका अब कैसे ज्ञात करेंगे, देखो माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे। तो बच्चों यहां पर मैं माध्यिका से संबंधित दो प्रश्न कराने वाला हूं। कितने? दो प्रश्न कराने वाला हूं। देखो मैं आगे चलकर मैं आपको माध्यिका निकालना फिर से सिखाऊंगा, समांतर माध्य निकालना फिर से सिखाने वाला हूं, लेकिन वहां पर हम बड़े क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जहां पर आपको समांतर माध्य और माध्यिका से संबंधित टेबल के फॉर्म में क्वेश्चन दिया जाएगा, सारणी के रूप में प्रश्न दिया जाएगा। तो उसको हम कैसे माध्यिका ज्ञात करते हैं, समांतर माध्य ज्ञात करते हैं, उसको हम आगे सीखने वाले हैं। अभी जो क्वेश्चन किया है समांतर माध्य निकाले थे, उसमें आपको एक लाइन में सभी डेटा को दिया जाता था। यहां पर माध्यिका के लिए भी एक लाइन में आपको डेटा दिए गए हैं। अब यहां पर हम माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे, देखो दोनों में अंतर समझना, आगे चल के फिर मैं आपको माध्यिका निकालना सिखाऊंगा, वहां पर टेबल के फॉर्म में क्वेश्चन दिया जाएगा। चलो तो सर माध्यिका अब कैसे ज्ञात करेंगे, चलो बहुत ईजी है। सबसे पहले यहां पर लिखो हल। देखो सर हमने यहां पर लिखा हल, अब क्या करेंगे, देखो एक बार ना क्या करो, जो भी आपको डेटा दिए गए ना उसको अरेंज कर लो। कैसे अरेंज करोगे? आरोही क्रम में लिखोगे। कैसे लिखोगे बच्चों? आरोही क्रम में लिखोगे, यानी कि सबसे छोटे वाले को पहले लिखोगे, फिर आप बढ़ते हुए क्रम में जाओगे। बढ़ते हुए क्रम को हम क्या बोलते हैं? आरोही क्रम बोलते हैं। छोटे को पहले, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, और लास्ट में सबसे बड़ी संख्या को हम लिखने वाले हैं। तो इसको सर शुरुआत कैसे करेंगे, देखो तो यहां पर हम लिखेंगे दिए गए आंकड़े को, दिए गए आंकड़ों को, ठीक है, आंकड़ों को आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, आरोही क्रम मतलब कि बच्चों बढ़ते क्रम ना, बढ़ते क्रम में लिखने पर, क्रम में लिखने पर, तो बढ़ते क्रम में लिखेंगे मतलब कि सबसे छोटी वाली संख्या को हम पहले रखेंगे लिखने पर, लिखने पर। देखो हम ये हमें क्या मिलने वाला है, तो बढ़ते क्रम में लिखेंगे, आरोही क्रम में लिखेंगे, तो सबसे छोटी संख्या को पहले लिखेंगे। यहां पर सबसे छोटी संख्या अगर अच्छे से ऑब्जर्व करोगे तो आपको मिलेगा अट्ठारह। क्या मिले सर? अट्ठारह मिल चुका, बिल्कुल अट्ठारह मिल चुका। अट्ठारह से बड़ी संख्या कौन सी है, तो अट्ठारह से यहां पर आप लिख सकते हो बीस को। किसको लिख दिए सर? बीस को लिख दिए। बीस के बाद यहां पर आ जाएगा इक्कीस। क्या आ चुका? इक्कीस आ चुका। इक्कीस के बाद देखो और कौन सी बड़ी संख्या है सर, यहां पर तेईस आ जाएगा, बिल्कुल तेईस आ चुका। लेकिन बच्चों यहां पर देखो तेईस दो बार है, तो दो बार आप लिखोगे तेईस, यहां पर सर तेईस भी आ चुका, ठीक है। चलो फिर अगली संख्या कौन सी आएगी सर? आएगी चौबीस। और सबसे लास्ट में कौन सी संख्या मिलेगी सर? बड़ी वाली संख्या, सबसे बड़ी वाली संख्या क्या है? पच्चीस है। बिल्कुल बच्चों हमने आरोही क्रम में इसको अरेंज करके लिख लिया। अब एक बार यहाँ पर चेक कर लो, जितने डेटा दिए गए थे उतने डेटा हमने यहाँ पर लिखे हैं कि नहीं। कितने दिए गए थे? तो एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह और ये सात, सात यहाँ पर हमने डेटा लिख दिया, ठीक है। हमें ज्ञात करना है माध्यिका, ठीक है, आ जाओ यहां पर ना बच्चों थोड़ा सा रुको दो सेकंड के लिए और सोचो कि कितने डेटा दिए गए हैं। तो एक दो तीन चार पांच छह सात, कितने हैं? सात है। आंकड़ों की संख्या कितने बच्चों? सात है। कितने? सात है। अब भी इसके बाद प्रश्न क्रमांक छह में मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा जो कि इसी तरह बनने वाला, वहां पर आंकड़ों की संख्या होने वाली है, सम संख्या होने वाली है। यहां पर जो आपको आंकड़े मिले ना वो विषम है। तो दो तरीके के क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूं माध्यिका से संबंधित। अब भी जो क्वेश्चन समझा रहा हूं उसमें आंकड़ों की संख्या कितनी है? सात है। फिर हम करेंगे जब सम हो जाएगी तब उसको कैसे करेंगे। बिल्कुल देखो, पहले हमने यहां पर आंकड़ों की संख्या जब विषम हो तब के लिए इसको निकालना सीख जाते हैं। यहां आंकड़ों की संख्या n बराबर, ठीक है, यहां पर लिख लेंगे, यहां आंकड़ों की संख्या, ठीक है बच्चों आराम से करेंगे, बिल्कुल आराम से करेंगे। पेन और कॉपी आपके पास होनी चाहिए, जो मैं लिखवा रहा हूं एक एक चीज को नोट करते हुए चलना, बिल्कुल ईमानदारी बरतना है। यहां आंकड़ों की संख्या n बराबर, n बराबर क्या है बच्चों? सात है, जो कि क्या है? विषम है, जो कि क्या है? विषम है। जब आपको विषम आंकड़े दिए जाते हैं तो उसका आप माध्यिका कैसे ज्ञात करोगे? देखो आ जाओ, मेन मुद्दा है यहां पर, आ जाओ जाओ, बिल्कुल देखो, ठीक है। अतः माध्यिका, अतः माध्यिका, अतः माध्यिका, माध्यिका, ठीक है। अब माध्यिका को हम एम डी से भी प्रदर्शित करते हैं, एम डी बराबर, देखो माध्यिका एम डी बराबर, देखो माध्यिका कैसे निकालते हैं सर, इसका निकालने का बहुत छोटा सा फार्मूला होता है, एन बाई टू वा पद, एन बाई टू वा पद, या फिर आप ऐसा लिख सकते हो एन बाई टू वा पद लिख दिया सर। बिल्कुल यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। चलो आगे निकालते हैं। सर हमने एन का मान निकाला हुआ था सात, ठीक है, एन का मान निकाला हुआ था सात, यहां पर कुछ गलती कर दी, अच्छा n by two plus one करना है, ठीक है बच्चों, यहां पर ना एक सेकंड, हाँ एन बाई टू नहीं करना, n plus one, n plus one, n plus one by two करना। क्या करोगे? N plus one, n plus one by two वा पद यहां पर, ठीक है, दोनों में अंतर को समझना, ठीक है। चलो देखो एन एन का मान क्या सर? सात है, उसमें हम एक जोड़ेंगे और उसको देंगे दो से भाग, बिल्कुल सात में एक जोड़ा सर, सात में एक जोड़ा आठ मिला और नीचे का दो, तो दो एक कम दो, चार बार में निपट गया सर। चौथा पद, चौथा पद, चौथा पद हमारा उत्तर आने वाला है, चौथा पद हमारा उत्तर आने वाला है सर। चौथा पद कौन सा देखेंगे? देखो देखो प्रश्न में दिया गया था वो बिना अरेंज करके दिया था, हमने उसको आरोही क्रम में जमाया हुआ है। अब अपने उत्तर को देखना है, उत्तर किसको लिखेंगे, तो चौथा पद को लिखेंगे। कौन से चौथे पद को, तो जो हमने आरोही क्रम में अरेंज करके लिखना था उसके चौथे पद को देखो, तो एक दो तीन चौथा, चौथा पद में क्या दिया गया, तेईस दिया गया। अतः माध्यिका, अतः माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, आपका हो जाएगा तेईस उत्तर हो जाएगा। अतः माध्यिका, अतः माध्यिका एम डी बराबर मीडियन जिसे बोलते हैं माध्यिका, चौथा पद का हमारा उत्तर हो जाएगा। तो ये पहला हुआ, दूसरा हुआ, तीसरा हुआ और ये चौथा, यानी कि तेईस ही हमारा उत्तर है, तेईस ही बच्चों हमारा सही जवाब होने वाला है। तो माध्यिका ज्ञात करने के लिए आपको ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, n plus one divided by two पद। बिल्कुल ये फॉर्मूला आपने याद कर लिया है तो बिल्कुल आप माध्यिका ज्ञात कर सकते हो। जब पदों की संख्या यानी कि आंकड़ों की संख्या किसमें दी गई हो, यहां पर विषम हो, बिल्कुल मैंने इसको अच्छे से ब्रैकेट में पैक कर दिया, ये हमारा फाइनल आंसर हो चुका। चलो, जो कि दो नंबर के लिए दो हज़ार बीस सेट बी में पूछा गया था। चलो एक लास्ट क्वेश्चन रह चुका है जहां पर फिर से मैं आपको माध्यिका निकालने सिखाने वाला हूं। अब की बार माध्यिका जब निकालेंगे ना तो वहां पर आंकड़ों की संख्या आपको दी जाएगी सम संख्या। तो ये रहा आपका अगला क्वेश्चन खूबसूरत सा, जो कि कभी पूछा नहीं गया लेकिन पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। सर एक बार क्वेश्चन को पढ़ने क्या, दस विद्यार्थियों की ऊंचाई सेंटीमीटर में निम्नलिखित हमें दिया गया है, डेटा के फॉर्म में दिया गया है, हमें इन आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात करना है। तो पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही हम यहां पर भी माध्यिका ज्ञात करने वाले हैं, तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आ जाइए अब इसका हम सॉल्यूशन लिखने वाले हैं। तो सर इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप, बिल्कुल आ जाओ। सबसे पहले मैंने अपने बोर्ड को दो भागों में बांट दिया क्योंकि मैं सारी चीजों को एक ही जगह क्लियर करा दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले साइड पर लिखो हल। देखो इसका सर फॉर्मेट क्या होगा, तो हम क्या करते हैं, जो भी हमें डेटा दिए गया हम निकाल रहे हैं माध्यिका, तो हम क्या करते हैं पहले जो डेटा दिए गए उसको हम अरेंज करते हैं किस फॉर्म में सर, आरोही क्रम में, बढ़ते हुए क्रम में लिखते हैं। तो बिल्कुल यहां पर हम लिखेंगे दिए गए दिए गए आंकड़ों को दिए गए आंकड़ों को आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, किस क्रम में, आरोही क्रम या फिर बढ़ते क्रम में लिखने पर, आरोही क्रम में लिखने पर, चलो लिखने पर, पर को मैंने यहां पर लिख दिया। अब आरोही क्रम में मैं लिखने जा रहा हूं, किस क्रम में, आरोही क्रम में। तो आरोही क्रम में कैसे लिखते हैं, सबसे छोटी संख्या को पहले लिखेंगे। सबसे छोटी संख्या यहां पर कौन सी आपको दिख रहा है, तो अब अपने अच्छे, अच्छे से नजर को दौड़ाइए और ऑब्जर्व करिए कि सबसे छोटी संख्या ना सर यहां पर मुझे दिख रहा है सौ। क्या दिखा, सौ। तो बिल्कुल यहां पर चिपकाओ सौ।
सौ के बाद यहां पर सबसे उससे बड़ी उससे बड़ी संख्या उससे बड़ी संख्या कौन सी दिख रही है, तो सौ से बड़ी संख्या यहां पर आ चुकी एक सौ दो। कौन सा बच्चों, एक सौ दो, बिल्कुल ये आपका अगला संख्या हो चुका एक सौ दो। अब एक सौ दो से बड़ी संख्या, तो एक सौ दो से बड़ी संख्या यहां पर दिख गया एक सौ छह। क्या दिखा, एक सौ छह, बिल्कुल ये आपका हो चुका एक सौ छह। एक सौ छह से बड़ी संख्या, तो एक सौ छह से बड़ी संख्या यहां पर दिख रहा है एक सौ दो, ठीक, सॉरी एक सौ दस, तो यहां पर क्या आ जाएगा एक सौ दस, बिल्कुल यहां पर आ चुका सर एक सौ दस आ चुका, ठीक है। अब एक सौ दस के बाद एक सौ दस के बाद यहां पर दिखेगा आपको एक सौ बारह। क्या मिल चुका, अगला हमें मिल चुका एक सौ बारह। एक सौ बारह के बाद क्या मिलेगा, तो एक सौ बारह के बाद यहां पर अपनी नजर को दौड़ाओगे तो आपको मिलेगा एक सौ पंद्रह, और यहां पर भी आपको दिख रहा है एक सौ पंद्रह। एक सौ पंद्रह दो बार आया है तो दोनों बार को लिखेंगे सर, ये हो जाएगा ना एक सौ पंद्रह और यहां पर भी हो जाएगा एक सौ पंद्रह। अब एक सौ पंद्रह से बड़ी संख्या, तो एक सौ पंद्रह से बड़ी संख्या यहां पर दिख रहा है आपको एक सौ सत्रह। क्या दिखा, एक सौ सत्रह दिखा। एक सौ सत्रह से बड़ी संख्या, तो एक सौ सत्रह से बड़ी संख्या कौन सी है, यहां पर आपको दिखेगा एक सौ तेईस। अब लास्ट में एक और बच चुका है एक सौ पच्चीस। क्या बचा, एक सौ पच्चीस। चलो इसको मैंने यहां पर लिख दिया एक सौ पच्चीस, ठीक है। चलो इतना करते ही आप एक बार गिन लो, जितने डेटा दिए गए थे उतने डेटा को हमने यहां पर लिखे हैं कि नहीं, बिल्कुल। चलो गिन लेते हैं एक बार, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस। कितने आंकड़े दिए गए, दस दिए गए, तो दस यहां पर भी होना चाहिए, ठीक है। आ जाओ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और ये दस, दस डेटा दिए गए थे, दस डेटा को हमने अच्छे से जमा कर लिया। तो यहां पर बच्चों आंकड़ों की संख्या कितनी है, आंकड़ों की संख्या कितनी है, तो आंकड़ों की संख्या n बराबर दस है, जो कि सम है। तो यहां पर हम लिखेंगे यहां आंकड़ों की संख्या, यहां आंकड़ों की संख्या बराबर, आंकड़ों की संख्या बराबर, देखो n बराबर करके लिखते हैं, n बराबर, n बराबर सर दस है, जो कि क्या है, सम है, जो कि क्या है बच्चों, सम है। हम निकाल रहे हैं माध्यिका, क्या ज्ञात कर रहे हैं, माध्यिका ज्ञात कर रहे हैं। सर अब माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे, देखो इसलिए माध्यिका बराबर, अतः माध्यिका करके लिखते हैं, अतः माध्यिका, अतः माध्यिका। देखो अब यहां पर मैं दूसरा फॉर्मूला लगाने वाला हूं। जब विषम था तो हमने हमने क्या किया, इस वाले फॉर्मूले का यूज किया हुआ था। विषम था तो हमने इस वाले फॉर्मूले का यूज किया था, जब आंकड़ों की संख्या n बराबर सात विषम मिला था। अब यहां पर आंकड़ों की संख्या में n बराबर दस मिला है, सम मिला है, तो दोनों में डिफरेंस को समझना। तो एम डी बराबर, देखो एम डी बराबर, अब देखो सर यहां पर यह ये हो जाएगा एन बाई टूवा पद, एन बाई टूवा पद, ठीक है। फिर यहां पर हम लिखेंगे प्लस, फिर इस सर हो जाएगा n by two, n by two, फिर प्लस करेंगे, फिर यहां पर ये हो जाएगा सर वा पद। क्या हो चुका, वा पद हो चुका। अब इन दोनों को हम भाग दे देंगे, किससे, दो से भाग दे देंगे। यहां पर ध्यान रखना ये n plus one upon two नहीं है, पहले हम एन बाई टू करेंगे फिर उसमें प्लस वन करेंगे, ये इस तरह से होने वाला। बिल्कुल ये फॉर्मूला आपको याद रख लेना। बिल्कुल आ जाओ, चलो इस फॉर्मूले को मैं बॉक्स में अच्छे से पैक कर देता हूँ, देख लो ये, ताकि आपको बाद में दिख जाए अच्छे से, ठीक है, हाईलाइट हो गया। चलो अब हमें निकालना है माध्यिका ज्ञात करना, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आज आप माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे, देखो तो एम डी बराबर, देखो एम डी बराबर माध्यिका एम डी बराबर, अब देखो N by two, sir N का मान हमने निकाला हुआ था दस, बिल्कुल चिपकाओ सर, ये हो जाएगा दस बटा दोवां पद, दस बटा दोवां पद, ठीक है ठीक है, प्लस देखो अब यहां पर सर यहां पर क्या हो जाएगा, तो n by two है और n की जगह हम रखेंगे दस, क्योंकि पदों की संख्या या फिर आंकड़ों की संख्या कितनी है, दस है। तो सर यहां पर ये हो जाएगा दस बटा दो, फिर प्लस वन प्लस वन करेंगे, फिर यहां पर हम लिखेंगे वापस, बिल्कुल। चलो आगे इसको सॉल्व करते हैं, बटे में दो भी है, बटे का दो भूलना नहीं है, बिल्कुल सर हमने यहां पर इसको चिपका दिया। चलो तो एम डी बराबर, एम डी बराबर देखो दस बटा दो करेंगे सर हमें मिलेगा पांचवा पद, क्या मिला, पांचवा पद मिला, ठीक है, पांचवा पद। फिर प्लस करेंगे, देखो दस बटा दो करेंगे तो क्या मिलेगा, पांचवा पद मिलेगा, उसमें एक और जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा हमें सर, मिल चुका छठवां पद, क्या मिला, छठवां पद मिला, बटे में कर देंगे दो, बटे का दो यहां पर लिखा गया। तो एम डी माध्यिका एम डी बराबर पांचवा पद का मान रखेंगे, पांचवा प्रेक्षण का मान रखेंगे, और पांचवा प्रेक्षण का मान हमें जो क्वेश्चन में दिया गया उसको नहीं, जो हमने अरेंज करके लिखा है उसको देखेंगे। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये हो चुका पांचवा, यानी कि एक सौ बारह यहां पर लिखाने वाला है सर, लिखा चुका एक सौ बारह, ठीक है। फिर प्लस है तो प्लस यहां पर लगाएंगे, फिर से छठवां पद का मान, छठवां प्रेक्षण का मान होगा, ये बारहवां पांचवा था ना, तो अगला क्या हो जाएगा, छठवां हो जाएगा। तो सर यहां पर ये हो जाएगा एक सौ पंद्रह। अब इसको हम भाग देंगे दो से, बिल्कुल बच्चों दोनों को आप जोड़ो, दोनों को जोड़ो और दो से भाग दोगे तो आपको मिलने वाला है एक सौ तेरह दशमलव पांच। क्या मिलेगा, एक सौ तेरह दशमलव पांच मिलने वाला है। अब ये सेंटीमीटर में जो था तो आपको यहां पर लगा देना है सेंटीमीटर, ये आपका फाइनल आंसर होने वाला है, बिल्कुल ये आपका फाइनल आंसर होने वाला है। हमने माध्यिका को अच्छे से ज्ञात कर लिया सर, हमने माध्यिका निकालना सीख लिया। जब विषम दे तब आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, जब पदों की संख्या प्रेक्षण का जो मान है वो सम होगा तो आपको इस वाले फॉर्मूले का यूज करना है। बोलो कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सर यहाँ तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। तो टोटल मैंने आज आपको छह प्रश्न समझा दिया जो कि दो नंबर के लिए पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। जितने भी टाइप्स आप क्वेश्चन बनते हैं दो नंबर के लिए, इन सारी चीजों को बच्चों मैंने आज अच्छे से क्लियर करा दिया है। I hope आप बिल्कुल अपने कॉपी पर इसको नोट डाउन किए होंगे, अच्छे से प्रैक्टिस किए होंगे। आज की इस क्लास को मैं यहीं पर खत्म करता हूं। बिल्कुल अगर वीडियो अच्छा लगता होगा तो लाइक करना है, कमेंट करना और दोस्तों तक शेयर करेंगे। हम मिलेंगे इसके पार्ट नंबर टू पर, तब तक के लिए thank you very much.